तो चलिए दोस्तों, लेकर आ चुके हैं सुबह सुबह आप सभी के बीच इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2022 का Chemistry का। दोस्तों यहाँ पे रसायन विज्ञान का Question Paper को लेकर यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेंगे डायरेक्ट दोस्तों, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जल्दी से चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, जल्दी से आप लोगों को यहाँ पे आंसर की भी मैं प्रोवाइड कराने वाला हूँ। और इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। ये प्रश्न कोड डी है दोस्तों, इसी तरह के आप लोग को प्रश्न कोड ए से लेकर जे तक मिलेंगे, जिसमें से आपको 70 में से 35 का जवाब देना है ऑब्जेक्टिव में, 20 में से आपको 10 का जवाब देना है और 6 में से आपको 3 का। टोटल 96 क्वेश्चन रहेंगे और 48 का जवाब देना है, मतलब 50% है ना। समय रहेंगे 3 घंटे 15 मिनट। चलिए दोस्तों एक एक प्रश्न को देखते हैं हम लोग, बहुत ही भी है दोस्तों, और ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में काफ़ी सारे यहाँ से देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर, जरूर देखिएगा, एक एक प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हो सकता है वही क्वेश्चन आ जाए दोस्तों, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। और हम लोग जल्दी से जल्दी थोड़ा फास्ट करेंगे इस बार, है ना। तो कुछ ही समय बचे हैं दोस्तों, आप लोग एक बार जरूर इस वीडियो को देखिए और शेयर कीजिए दोस्तों, लाइक कर दीजिए और चैनल को, हाँ चैनल को सब्सक्राइब करिए। जितने भी छात्र अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ऑल नोटिफिकेशन, ताकि हम लोग इसी तरीके से इंग्लिश का भी लेकर आएंगे दोस्तों, नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। और इसका आंसर की भी मैं सबसे पहले देने वाला हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। चलिए दोस्तों एक एक क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। देखो इसी तरीके के आप लोगों को Question Paper यहाँ क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेंगे, इसलिए एक एक क्वेश्चन को गौर से देखिएगा। बहुत ही कम समय बचा है, इसलिए हम लोग थोड़ा सा फास्ट करेंगे, ठीक है। चलिए इस अभिक्रिया का को क्या बोलते हैं दोस्तों, मैं आप लोगों को पहले ही बता देता हूँ। 70 में आपको 35 का जवाब देना है, नहीं बनता है तो आगे बढ़ जाओ, ठीक है ना। हो सकता है इससे भी इजी क्वेश्चन पीछे इंतजार कर रहा है आप लोगों का, ठीक है ना, मतलब आगे इंतजार कर रहा है। अगर इसी में टाइम दे दोगे तो फिर वो आगे वाला क्वेश्चन कैसे बनेगा, तो इसलिए यहाँ का ऑप्शन नंबर डी ए हो जाएगा दोस्तों, फिटिंग अभिक्रिया। क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ए फिटिंग अभिक्रिया, इसको हम लोग बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी। इस अभिक्रिया को क्या बोलते हैं, फिटिंग अभिक्रिया। चलिए अगला क्वेश्चन, फिटिंग, फिटिंग अभिक्रिया है, फिटिंग नहीं है। दूसरा, फिनॉल को सैलिसाइल एल्डिहाइड में निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया के द्वारा परिवर्तित किया जाता है? इटार्ड अभिक्रिया, कोल्बे अभिक्रिया, रीमर टीमैन अभिक्रिया या फिर कैन जीरो अभिक्रिया। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों, रीमर टीमैन अभिक्रिया। रटते चलिए दोस्तों, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। हो सकता है यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाए। मैंने आप लोगों को 5 वीडियो दिए हैं दोस्तों, पाँचों अगर देख लिया है तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अगर नहीं देखोगे, सिर्फ एक वीडियो देख के जाओगे तो समझ लेना कि बोलोगे कि सर नहीं आया नहीं आया। पांचों वीडियो देखना है आप लोगों को, ठीक है ना। टोटल 250 क्वेश्चन हो जाते हैं पांचों मिला के, उसमें से आपको 35 का जवाब आसानी से मिल जाएंगे। तीसरा है कि प्राथमिक एमीन की पहचान किसके द्वारा की जाती है? तो प्राथमिक एमीन की जो पहचान होती है दोस्तों, ये हम लोग करते हैं C H C L three plus K O H के माध्यम से। ऑप्शन नंबर यहाँ पे 3 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। एस्कॉर्बिक अम्ल है, एस्कॉर्बिक एसिड। तो एस्कॉर्बिक एसिड जो होता है दोस्तों वो आपका विटामिन होता है, तो ऑप्शन नंबर 4 का एक करेक्ट हो जाएगा विटामिन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
कि वह पदार्थ जो स्वर शरीर के ताप को कम करता है, वह पदार्थ जो शरीर के ताप को ताप को कम करता है दोस्तों क्या कहलाता है? तो इसको हम लोग बोलते हैं ज्वरनाशी। क्या बोलते हैं दोस्तों? एंटीपायरेटिक। रटते चलिए दोस्तों, बहुत ही कम समय बचा है, है ना। आप लोगों का आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसका आंसर की और Viral Question जब भी आए मैं आप लोगों के लिए पब्लिश कर सकूँ। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए दोस्तों, ठीक है। जितने भी छात्र देख रहे हैं एक बार लाइक कर दीजिए वीडियो को और शेयर जरूर कर दीजिए, ठीक है, ताकि बहुत सारे छात्र यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन सही कर पाएंगे। छः नंबर है कि रवा में जब इलेक्ट्रॉन ऋणायन द्वारा खाली स्थान में पकड़ लिया जाता है तब कौन सा दोष होता है? तो इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों option number C F centre दोष। क्या बोलते हैं? F centre. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सात नंबर कि सी ए एन ओ थ्री का होल टू में वांट हॉफ गुणक होता है कितना है दोस्तों? यहाँ पे वांट ऑफ फैक्टर कितना होता है? तो सात का ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी थर्ड हो जाएगी तीन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बेरवादार ठोस का उदाहरण है। तो बेरवादार ठोस का जो उदाहरण है दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी रबर हो जाएगी, ऑप्शन नंबर डी रबर याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन लेकर आते हैं, इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा यहाँ पे नौ नंबर की अभिक्रिया ये जो दिया गया है दोस्तों के ओ एच और एल्कोहलिक में यहाँ पे उत्पाद जो बनता है, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा नौ का ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका ए हो जाएगा, C H two double one C H two, option number यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दस नंबर। कहा गया दोस्तों कि फोटोग्राफिक फिल्म प्लेट में किसका आवश्यक घटक होता है? तो फोटोग्राफिक फिल्म प्लेट में जो फिल्म प्लेट में जो आवश्यक घटक होता है दोस्तों इसका राइट आंसर होगा silver bromide, option number B correct हो जाएगी। रटते चलिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब करिए, जितने भी छात्र अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हाँ, टेलीग्राम पे जुड़ जाइए दोस्तों, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, सभी को यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किस कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग तथा वेग वेग तथा वेग स्थिरांक की इकाई समान होती है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा जी शून्य ऑर्डर के, ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किसमें एल्डोल संघनन अभिक्रिया होती है? तो एल्डोल संघनन अभिक्रिया जो होती है दोस्तों ये होता है आपको C H three C H O में, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगी। टेलीग्राम पे आप लोगों को इसका पीडीएफ मैं दे दूंगा दोस्तों, ठीक है, आंसर के साथ, तो आप जुड़ जाइए टेलीग्राम पे। क्लोरीन अमोनिया की अधिकता से अभिक्रिया करके बनाता है, क्या क्वेश्चन है दोस्तों? क्लोरीन अमोनिया की अधिकता से अभिक्रिया करके जो बनाता है उसको हम लोग बोलते हैं N two plus N H four C L, option number C. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि कौन ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता है? कौन ताप द्वारा प्रभावित नहीं होता? तो चौदह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मोललता। क्या हो जाएगा? मोललता। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि मानव शरीर नहीं उत्पन्न करता है तो वो विटामिन उत्पन्न नहीं करता है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर सी बहुत ही भी है, पूछा जा सकता है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये जेड एन एस है ना, Z N two plus C U two plus C U S, मतलब ये क्या है दोस्तों, है ना, Z N Z N two plus C U two plus C U, ये वेस्टर्न सेल है, डेनियल सेल, कोलोमेल सेल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सोलह का राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपको डेनियल सेल का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर बी।
अगला question, C H three C N के अवकरण से जो प्राप्त होता है वो क्या होता है? तो ये होता है C two H five N H two, option number यहाँ पे करेक्ट हो जाएगी सी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सबसे प्रबल अम्ल का यहाँ पे उदाहरण है। तो सबसे प्रबल अम्ल की अगर बात करें तो H C I H C L O four हो जाएगा, H C L O four option number A. अगला क्वेश्चन दोस्तों, इसमें थोड़ा सा मिस्टेक है, रॉन्ग आपको ऑप्शन यहाँ पे नजर आएंगे दोस्तों, तो इसको हम लोग छोड़ देते हैं, ठीक है ना, स्टार लगा के छोड़ देते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किस अभिक्रिया का प्रमुख प्रतिफल निम्नलिखित में से कौन है। सॉरी, निम्न अभिक्र-, निम्न, निम्न अभिक्रिया का ये जो अभिक्रिया दिया गया रिएक्शन दोस्तों, इसका प्रतिफल मतलब प्रोडक्ट के रूप में जो बन रही है वो क्या होगा यहाँ पे, है ना। C H three, C H C L three plus O two प्रकाश की उपस्थिति में एच सी एल और कौन सा उत्पाद बनाता है, तो यहाँ पे हो जाएंगे दोस्तों C O C L two, option number यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगी। अगला क्वेश्चन, आयुपेक प्रणाली में एसीटोन का जो नाम होता है वो क्या होता है? तो आयुपेक प्रणाली में एसीटोन का जो नाम है दोस्तों वो है आपका प्रोपेनॉन, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं बाईस नंबर कि निम्नांकित अभिक्रिया का प्रमुख प्रतिफल है। क्या क्वेश्चन है कि निम्नांकित अभिक्रिया का जो प्रमुख प्रतिफल है दोस्तों, यहाँ पे right answer option number B हो जाएगा C six H five N H two. रखते चलिए दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी कम समय बचा हुआ है, ठीक है ना। तेईस नंबर है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम मीठा अभिकर्ता है। क्या क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम मीठा अभिकर्ता है, तो यहाँ पे तो इसका correct answer option number D हो जाएगा। इनमें से सभी मतलब सैकरीन, एस, एस्पार्टेम और sodium cyclamate, option number D. अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक बहुलक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये, यहाँ पे हो जाएंगे आपको प्रोटीन, ऑप्शन नंबर चौबीस का ए करेक्ट हो जाएगा, है ना, ये प्राकृतिक बहुलक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि हेक्सा एमाइन प्लेटिनम क्लोराइड का सही सूत्र क्या है, तो पच्चीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे यहाँ पे P T N H three का whole six C L four, ये हेक्सा एमाइन प्लेटिनम फोर का क्लोराइड का सही सूत्र है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन अक्रिस्टलीय ठोस का उदाहरण था? अमरफस सॉलिड का जो उदाहरण है दोस्तों यहाँ पे वो छब्बीस का correct answer option number C हो जाएगा, कांच ग्लास जो है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अनुसंख्यक गुणधर्म का यहाँ पे है मतलब पालन करता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएंगे परासरण दाब मतलब ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि एक मोल ए एल थ्री प्लस को ए एल में अपचयन के लिए कितने आवेश की आवश्यकता होती है, तो अट्ठाईस का correct answer option number A हो जाएंगे थ्री गुने दस के पावर पंद्रह कूलम, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अभिक्रिया C H three C N जो एच थ्री ओ प्लस की उपस्थिति का जो उत्पाद बनाता है दोस्तों, उनतीस का करेक्ट ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे C H three C double O H. देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोग को पहले फिर से बता दूं कि पैंतीस का ही जवाब देना है, है ना, और जो आपको नहीं बनते उसको छोड़ देना भाई, है ना।
फालतू में आप गलत कर दोगे, जो नहीं बनता है उसको आगे चलते जाना है, हो सकता है इससे आगे सिंपल क्वेश्चन हो सकता है ना। थर्टी नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा बॉन्ड सबसे ज़्यादा प्रबल होता है, तो तीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएंगे, सी एल सी एल, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि विटामिन ए कहलाता है, तो विटामिन ए को हम लोग बोलते हैं दोस्तों रेटिनॉल। क्या बोलते हैं? विटामिन ए को हम लोग रेटिनॉल बोलते हैं। तो इकतीस का right answer option number B हो जाएंगे, रेटिनॉल। अगला क्वेश्चन कि हमेशा स्वतंत्र अवस्था में पाया जाने वाला जो धातु है वो कौन सा होता है, तो ये होता है सोना, मतलब गोल्ड, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि लोहे को जंग लगने से रोकने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, तो ये होता है आपको आयरन कथोड बनाकर या फिर आपको खारे जल में इसे रखकर, ए और बी, ये दोनों गलत है दोस्तों, है ना, दोनों गलत है, सब लोहे को जंग लगने से रोकने को बचाने के लिए। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट है, इनमें से कोई नहीं, ये दोनों गलत है ना, खारे जल में रखकर तो और यहाँ पे जंग लग जाएगा, और आयरन कथोड बनाकर वो भी जंग लगने का यहाँ पे नहीं है तरीका। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, इथॉक्सी इथेन कौन है, तो इथॉक्सी इथेन की अगर बात करें दोस्तों तो ये हो जाएगा आपका C two H five O C two H five, option number C. थोड़ा सा फास्ट कर रहे हैं दोस्तों हम लोग ताकि आप लोग का समय यहाँ पे बचे, ठीक है। चलिए थर्टी फाइव नंबर है कि निम्नलिखित में से किस में मैग्नीशियम है, तो मैग्नीशियम की अगर बात करें तो यहाँ पे क्लोरोफिल में जो है मैग्नीशियम पाया जाता है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे थर्टी फाइव का ए करेक्ट है। चलिए थर्टी सिक्स नंबर देखते हैं कि अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करने वाला पदार्थ है, तो अनुचुंबकत्व प्रदर्शित करने वाला जो पदार्थ है दोस्तों हो जाएगा O two, option number B thirty six का। अगला क्वेश्चन कहा गया है कि मिथाइल एमीन को बनाया जा सकता है, तो मिथाइल एमीन को जो बनाया जा सकता है दोस्तों थर्टी सेवन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएंगे, हॉफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया द्वारा। क्या हो जाएगा? हॉफमैन अभि ब्रोमाइड अभिक्रिया द्वारा। अब है कॉपर पायराइट का सूत्र, तो कॉपर पायराइट का सूत्र यहाँ पे हो जाएंगे C U F E S two, option number B. देखिए ना अब इजी इजी क्वेश्चन मिलेंगे दोस्तों। अब zero point zero one M glucose विलयन की तुलना में zero point zero one M M G C L two विलयन के हिमांक में जो अवनमन है समान लगभग दोगुना, लगभग तिगुना या फिर लगभग छगुना, तो ऑप्शन नंबर थर्टी नाइन का correct answer option number C हो जाएगा, लगभग तिगुना है, ठीक है। चलिए हम लोग सॉल्व नहीं कर रहे हैं दोस्तों, थोड़ा सा फास्ट कर रहे हैं ताकि आप लोग का यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का प्रैक्टिस हो सके, ठीक है, कम समय में। फोर्टी नंबर है कि ज्यूटर आयन बनाने में कौन समर्थ है, तो ज्यूटर आयन बनाने में जो समर्थ है दोस्तों वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे, H two N C H two H C double O H, option number D. अगला क्वेश्चन देखते हैं कि प्रगलन विधि में धातु के ऑक्साइड के अपचयन में प्रयुक्त होता है, तो प्रगलन विधि में धातु के ऑक्साइड के अपचयन में जो प्रयुक्त होता है दोस्तों वो होता है आपको C carbon, option number B correct हो जाएगी। अगला क्वेश्चन कि एक शून्य कोटि की अभिक्रिया A plus B dash C के लिए जो दर होती है वो आपको बतानी है दोस्तों, the rate of zero order reaction के लिए यहाँ पे। तो फोर्टी टू का correct answer option number A हो जाएगा, रेट बराबर K A naught B zero, option number A correct हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों। अगला क्वेश्चन, रासायनिक अधिशोषण में कितनी परतें होती है, तो रासायनिक अधिशोषण में जो टोटल परतें होती है दोस्तों वो केवल और केवल एक होता है, तो फोर्टी थ्री का ए करेक्ट हो जाएगी। अगला क्वेश्चन फोर्टी फोर कहा गया है कि बैकलेट फिनॉल से किसके साथ अभिक्रिया द्वारा प्राप्त होता है? तो बैकलेट जो है फिनॉल से अभिक्रिया जो करता है दोस्तों वो होता है आपको फॉर्मल्डिहाइड, है ना, फॉर्मल्डिहाइड से अभिक्रिया करके बैकलाइट का निर्माण करता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, उपसहसंयोजन यौगिक के फोर एन आई सी एन का होल फोर में निकेल की ऑक्सीकरण अवस्था कितनी होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जब भी पूछा जाएगा सेम तरह से पूछा जाता है और प्रीवियस में लगातार पूछे जा चुके हैं, तो ऑप्शन नंबर ए जीरो हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, कौन अत्यधिक क्षारीय है? इस चारों ऑप्शन में जो ज़्यादा बेसिक है दोस्तों क्षारीय, उसका आंसर बतानी है। तो 46 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे, सी एच थ्री का whole two N H, option number D. अगला क्वेश्चन, इसका आपको पीडीएफ देखने को मिल जाएंगे दोस्तों, टेलीग्राम पे जुड़ जाइए सारे छात्र, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में, या फिर जो छात्र टेलीग्राम चलाते हैं तो वहाँ पे सर्च कीजिएगा स्टार स्टडी पॉइंट, उसमें आपको जुड़ जाना है। वहाँ पे आप लोग इसका पीडीएफ और Viral Objective जो भी आएंगे मैं आप लोग को वहाँ पे सेंड कर दूंगा, ठीक है, और आंसर की भी वहाँ पे मिल जाएगा। तो जल्दी से जुड़ जाइए दोस्तों, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है। कुछ ही क्वेश्चन और रह चुके हैं, चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मोनोहाइड्रिक अल्कोहल का जो सामान्य सूत्र होगा दोस्तों वो आपको C N H two N plus one O, O H है ना, ओ एच अल्कोहल ग्रुप। अगला कि दूध निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो दूध जो है दोस्तों क्या है, इमल्सन है, सस्पेंशन है, या फिर सॉल है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दूध जो है दोस्तों ये एक तरह का पायस मतलब इमल्सन है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन कि गलेना किसका अयस्क है? तो गलेना जो अयस्क है दोस्तों ये पीबी का है ना, सीसा का अयस्क है, ओर्स है। अब देखिए कैल्शियम फॉर्मेट के शुष्क आसवन से प्राप्त होता है। तो कैल्शियम फॉर्मेट के जो शुष्क आसवन से प्राप्त होता है दोस्तों वो होता है H C H O, option number यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि ए बी, ए बी और सी तत्वों का मानक अपचयन विभव मान क्रम से इतना दिया गया है, उनकी अपचयन शक्ति का क्रम है, the order of their reducing power is. तो 51 का correct answer option number D हो जाएंगे, पहले बी वाला, उसके बाद सी, उसके बाद ए, है ना, सबसे ज़्यादा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगी, इस उनकी अपचयन शक्ति का क्रम। अगला क्वेश्चन, एंजाइम क्या है दोस्तों? तो एंजाइम एक तरह का प्रोटीन है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएंगे 52 का। अगला क्वेश्चन, सल्फाइड अयस्कों को, सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किया जाता है। तो सल्फाइड अयस्कों का जो सांद्रण होता है वो फेन उत्प्लावन विधि द्वारा किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टिंडल प्रभाव पाया जाता है। तो टिंडल प्रभाव पाया जाता है दोस्तों ये होता है सॉल में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे 54 का। अगला क्वेश्चन, एल्किल हैलाइड एवं सोडियम धातु के बीच अभिक्रिया कहलाती है। थोड़ा सा फास्ट आप लोग करिए दोस्तों। एल्किल हैलाइड एवं सोडियम धातु के बीच अभिक्रिया जो कहलाती है वो कहलाता है वुर्ट्ज अभिक्रिया, Wurtz reaction, option number A. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि C R H two O का whole four C L two plus में संकुल में सी आर की मतलब क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है?
तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे दोस्तों, छप्पन का सॉरी बी प्लस थ्री, क्या हो जाएगा प्लस थ्री। अगला क्वेश्चन कि अभिकारक अणुओं को उत्पाद में परिवर्तित होने के लिए आवश्यक न्यूनतम जो ऊर्जा होती है वो कितनी होती है? तो वो होता है संक्रियण ऊर्जा। क्या होता है? संक्रियण ऊर्जा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगी, इंग्लिश वाले यहाँ पे देख सकते हो। अगला है फिफ्टी एट नंबर की भौतिक अधिशोषण में लगभग ऊष्मा उत्सर्जित होती है किलो जूल पर मोल में आपको बतानी है, तो वो होता है बीस से चालीस। ऑप्शन नंबर अट्ठावन का ए करेक्ट है। पूछा हुआ प्रश्न है दोस्तों, देखिए कितना इंपॉर्टेंट है ये सारे, है ना। एस एन टू क्रियाविधि में निर्माण होता है किसका? कार्बोधानाइन का, संक्रमण अवस्था का, मुक्त मूलक का या फिर कार्बोनाइन का? तो फिफ्टी नाइन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा संक्रमण अवस्था का। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक जल में विलय है? तो जल में अगर विलय की बात करें दोस्तों, soluble in water in the following compounds, तो सिक्सटी का correct answer option number D C H three C H two O H. अगला क्वेश्चन, कार्बोनिल समूह जो दिया गया है दोस्तों कि कार्बन पर कौन सा प्रसंकरण होता है, हाइब्रिडेशन होता है दोस्तों, तो इकसठ का correct answer option number B हो जाएगा एस पी टू। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि फॉर्मेल्डिहाइड को एन ए ओ एच के विलयन के साथ गर्म करने पर जो प्राप्त होता है, तो ये कौन सा प्राप्त होता है दोस्तों? यहाँ पे फॉर्मेल्डिहाइड को एन ए ओ एच के साथ गर्म करने पर, तो ये होता है methyl alcohol, option number C. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अभिक्रिया जो दिया गया है, है ना, C six H five N, यहाँ पे इसके साथ अभिक्रिया करके एच थ्री ओ प्लस की उपस्थिति में जो उत्पाद बनता है दोस्तों उसका नाम है phenol, option number B correct हो जाएगा सिक्सटी थ्री का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग सिक्सटी फोर नंबर, इस अभिक्रिया में जो उत्पाद है दोस्तों उसको बतानी है, तो इस सिक्सटी फोर का correct answer option number B हो जाएगा एन हेक्सेन। ठीक है, तो देखिए दोस्तों सत्तर में आपको पैंतीस का ही जवाब देना है, तो समझ रहे हो ना भाई, जिस तरीके से मैथ फिजिक्स में दिया उसी तरीके से आपको देना है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों पी पाई और डी, यहाँ पे बंधन जो यहाँ पे बताया गया इसमें कौन सा बंधन है भाई, बॉन्ड है, तो सिक्सटी फाइव का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा S O three two minus, option number D. चलिए वर्ग सोलह के तत्व कला, अभी जस्ट हम लोगों ने बात किया दोस्तों पहले भी, इससे पहले वाले वीडियोज में कि वर्ग सोलह ग्रुप सोलह के जो तत्व कहलाते हैं दोस्तों उसको हम लोग बोलते हैं कैल्कोजन। क्या बोलते हैं? कैल्कोजन। तो छियासठ का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कैल्कोजन ग्रुप। ठीक है, चलिए, और वर्ग अठारह को हैलोजन ग्रुप। प्रथम संक्रमण श्रेणी में उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करने वाला जो तत्व है वो क्या है दोस्तों? सिक्सटी वन का right answer manganese, option number D correct हो जाएगी। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस तत्व में फोर एफ ऊर्जा स्तर क्रमिक रूप से भरता है? लेंथेनाइड, एक्टिनाइड, संक्रमण धातु, मुद्रा धातु। सिक्सटी एट का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा लेंथेनाइड सीरीज। अगला क्वेश्चन, अब देखिए ये, ये जब भी पूछा जाएगा इस, इस सेम क्वेश्चन पूछा जाएगा K three C R C two O four का हॉल थ्री में क्रोमियम की उपसहसंयोजक मतलब कोऑर्डिनेशन नंबर कितनी है, तो इसका छः हो जाएगी ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, किसी सेल अभिक्रिया की समान अवस्था पर सेल का विद्युत वाहक बल ई एम एफ कितना होता है? तो सत्तर का ऑप्शन नंबर बी शून्य हो जाएगी। तो दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे टोटल सत्तर Objective Question किए हैं। देखिए आपको ये सारे क्वेश्चन है ना सभी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे दोस्तों, दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय भी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, टेलीग्राम पे उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, सभी छात्र जुड़ जाइए फटाफट, वहाँ पे क्वेश्चन आंसर आप लोग को मिल जाएंगे, ठीक है इसका। तो चलिए दोस्तों, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन आंसर की लोग को लेकर। बाय बाय सभी को, best of luck for this exam दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।